श्रोता बंधुओं, दर्शकगण, दोस्तों, दैनिक अर्थ प्रकाश मीडिया ग्रुप आपके लिए हर रोज़ कोई ना कोई चुनिंदा प्रकरण या कथित कांड, घोटाला, उसे लेकर आपकी नज़र में यहाँ पे कार्यक्रम प्रस्तुत करते रहते हैं। मैं नरेश कौशल आज फिर लेकर आया हूँ ऐसा ही एक प्रकरण। इससे पहले कि हम अपनी बात को आगे बढ़ाएं, मेरे को एक अज्ञात की दो पंक्तियां जो है वो ध्यान में आ रही, जरा ध्यान से सुनिए। ऐसा मैकश कौन मैखाने से रुखसत हो गया, ऐसा मैकश कौन मैखाने से रुखसत हो गया, हिचकियां ले ले के रोती हैं सुराही आज तक। हिचकियां ले ले के रोती है सुराही आज तक। जी हाँ, कुछ ऐसा ही आलम है हरियाणा के बहुचर्चित खरखौदा शराब प्रकरण का। अब यहाँ कौन सुराही है जो आज तक हिचकियां लेकर रो रही है, जो आज तक हिचकियां लेकर चिल्ला रही है? यहाँ ये बता दें कि ये सुराहियां तो महज प्रतीक बिंब है, इनकी जगह भर सकते हैं आप इन प्रतीकों की जगह, अगर आप समझदार हैं तो भर सकते हैं कि इसमें क्या किरदार है सुराहियों की जगह। शराब के इस प्रकरण, या यूं कहें कि कथित शराब घोटाले का शोर गत बुधवार हरियाणा विधानसभा के मानसून सत्र की एक दिवसीय बैठक में भी सुनाई दिया। प्रतीत ऐसा होता है कि कथित घोटाले के इस प्रकर, जो प्रकरण है इसकी निष्पक्ष जांच की परिणति क्या होगी, क्या परिणाम हो गए, इसकी तरफ किसी का कोई तवज्जो नहीं। तवज्जो किस बात पे है? अहम पर, ईगो पर, प्रतिष्ठा के सवाल पर। दरअसल सत्ता के शीर्ष पर विराजमान दो शक्तिमान ध्रुवों का एक अहम का, ईगो का टकराव है यह। इनमें से एक मनोहर सरकार के बाएं बाजू और दूसरे दाएं बाजू माने जा सकते हैं।
सत्ता के पद और दर्जे के हिसाब से देखा जाए तो मुख्यमंत्री के बाद वह उप मुख्यमंत्री के रूप में वरिष्ठता क्रम में सीनियर है। मगर राजनीतिक अनुभव और सेवा के अवधि के नज़रिए से अगर आंका जाए तो दूसरे महानुभाव तो मुख्यमंत्री से भी सीनियर माने जा सकते हैं। पहले को अगर कम आयु के बावजूद एक कुशाग्र बुद्धि, एक कुशल प्रशासक कहा जा सकता है, तो दूसरे को उनकी गर्म मिजाजी लेकिन साफ गोई को लेकर गब्बर तक की संज्ञा दी जाती है। जी हाँ, आप बिल्कुल सही समझे। इन दोनों नेताओं के अहम के टकराव को आप दुष्यंत वर्सेज गब्बर सिंह, यानी कि मेरा मतलब अनिल विज की संज्ञा भी दे सकते हैं। शराब के कथित घोटाले का यह मामला वैसे तो लॉकडाउन के दौरान ही सुर्खियों में उभरने लगा था और गृह मंत्री अनिल विज को एक विसल ब्लोअर के रूप में इस मामले का भंडाफोड़ करने का श्रेय भी दिया जाने लगा था। सोनीपत के खरखौदा में जब इस कथित घोटाले का धुआं उठा तो प्रारंभिक जांच में पता चला कि लॉकडाउन के दौरान शराब के ठेके बंद होने के बावजूद शराब की मूवमेंट हुई थी। पता चला कि पुलिस व एक्साइज विभाग के कर्मचारियों की मिली भगत से शराब गोदाम से शराब की भारी संख्या में पेटियां इधर से उधर की गई थी। इस पर गृह मंत्री अनिल विज ने पूरे राज्य में शराब से जुड़े मामलों की जांच के लिए एसआईटी गठित करने की जो सिफारिश है वो मुख्यमंत्री से की थी, लेकिन मुख्यमंत्री ने एसआईटी जिसके दांत ज़्यादा मजबूत होते हैं, हम कह सकते हैं कि जिसको ज़्यादा अधिकार होते हैं, वो तो नहीं बिठाई, लेकिन 11 मई को एसईटी गठित करने और 20 दिन में जांच की रिपोर्ट देने के आदेश दिए।
इसके अतिरिक्त वक्त लेने के बाद भी एससीटी ने 30 जुलाई को जांच रिपोर्ट गृह सचिव को सौंप दी। इसके बाद गृह मंत्री विज ने इस प्रकरण की फिर से स्टेट विजिलेंस से जांच कराने और एससीटी की रिपोर्ट में कोताही करते पाए गए दो वरिष्ठ अधिकारियों आईएएस शेखर विद्यार्थी और आईपीएस अधिकारी प्रतीक्षा गोदारा के खिलाफ विभागीय जांच की सिफारिश मुख्यमंत्री से की थी। जांच में न केवल खरखौदा बल्कि राज्य के भिन्न-भिन्न क्षेत्रों में गोदामों में या शराब के ठेकों से शराब की मूवमेंट उन दिनों में पता चली जबकि लॉकडाउन में ठेके और गोदाम बंद थे। तो ये तो है इस प्रकरण की भूमिका। अब हम वापस लौटते हैं अपनी उसी टिप्पणी पर, यानी दो शीर्ष हस्तियों के अहम का टकराव, मायने दुष्यंत वर्सेस गब्बर सिंह अनिल विज। बुधवार को विधानसभा से विपक्ष द्वारा मुद्दा उठाए जाने के बाद उप मुख्यमंत्री dushyantchautala, जिनके पास आबकारी एवं कराधान मंत्रालय भी है, उन्होंने कल बृहस्पतिवार सुबह हरियाणा निवास में पत्रकारों से वार्ता में शराब घोटाले का आरोप जड़ रहे विपक्षी दलों को आंकड़ों के साथ आईना दिखाने का प्रयास किया। उनका दावा था कि दरअसल घोटालों में कथित रूप से घिरे आबकारी विभाग ने शराब की बिक्री से कमाई के मामले में एक नया रिकॉर्ड बनाया है। उन्होंने दावा किया कि कोरोना काल में पहली तिमाही में महकमे ने दो करोड़ रुपए कमाए। dushyantchautala का दावा है कि किसी भी क्वार्टर में विभाग द्वारा सताईस करोड़ अट्ठावन लाख रुपए की अतिरिक्त आबकारी शुल्क की जो रकम है, ऐसी पहले कभी भी वसूल नहीं हुई। लेकिन सुबह dushyantchautala ने आंकड़ों के साथ विभाग की प्रशंसा के पुल बांधे थे कि उधर शाम को गब्बर सिंह, सॉरी, अनिल विज ने मीडिया से मुखातिब होकर फिर दोहराया कि शराब का घोटाला हुआ है और इस मामले की गहनता से जांच की सिफारिश जो है मुख्यमंत्री ने कर दी है। विजिलेंस द्वारा जांच होगी और जो भी अधिकारी, कर्मचारी, पुलिस के अफसर या कर्मचारी दोषी पाए गए उनके खिलाफ कार्रवाई अवश्य की जाएगी। अब हम अपनी बात को समाप्त करने से पहले आपको फिर से अपना वही दो पंक्तियों का शेर जो अज्ञात का है वो दोहरा दें। ऐसा मैकश कौन मैखाने से रुखसत हो गया, ऐसा मैकश कौन मैखाने से रुखसत हो गया, हिचकियां ले ले के रोती है सुराही आज तक। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।